हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का शिव ओम क्लासेस के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में। अगर आपको अपनी क्लास के कंप्लीट स्टडी मटेरियल जैसे notes, videos, model paper, NCERT solutions, MCQ test, previous year के पेपर, ये सब कुछ चाहिए और वो भी बिल्कुल फ्री के अंदर, तो अभी प्ले स्टोर से शिव ओम क्लासेस नाम से हमारी जो ऐप है वो डाउनलोड कर लीजिए। इसके अंदर आपको सब कुछ फ्री के अंदर मिल जाएगा। साथ ही हमारा व्हाट्सअप नंबर है छियासी छियानवे साठ पिचासी इकतालीस। इस पर आप हमारे को व्हाट्सअप पे अपनी क्लास और सब्जेक्ट लेकर भेजेंगे तो हम व्हाट्सअप पर भी आपके नोट्स वगैरह भेज देंगे बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो हम लोकोक्तियाँ पढ़ रहे थे, उसमें आगे बढ़ते हैं। अगली लोकोक्ति है, एक म्यान में दो तलवार नहीं रहती। एक म्यान में दो तलवार नहीं रहती। तो एक म्यान में दो तलवार नहीं रहती, लोकोक्ति का अर्थ और वाक्य के अंदर प्रयोग हम किस प्रकार से कर सकते हैं ये हमारे को देखना है। तो एक म्यान में दो तलवार नहीं रहती, लोकोक्ति का अर्थ होता है दो विरोधी वस्तु या फिर दो विरोधी प्राणी एक साथ नहीं रहते हैं। अर्थ क्या लिख सकते हैं? दो विरोधी वस्तु या फिर प्राणी एक साथ नहीं रहते। दो विरोधी वस्तु या फिर दो विरोधी प्राणी एक साथ नहीं रहते, इसका अर्थ हो गया। अब इसका वाक्य के अंदर प्रयोग हम किस प्रकार से कर सकते हैं? एक व्यक्ति है, उसके सामने दो लड़कियां खड़ी हैं और वो एक उसको पूछ रही है कि भाई बताओ तुम इन दोनों में से कोई भी व्यक्ति है और इसके सामने दो लड़कियां हैं, दोनों को ये लगता है कि ये दोनों से, दोनों में से किसी एक से प्रेम करता है, तो ये इसको पूछती है कि बताओ तुम दोनों में से किसको प्रेम करते हो, वरना मैं जान देने वाली हूँ, क्योंकि एक म्यान के अंदर दो तलवार नहीं रह सकती है। तो हम वाक्य क्या लिख सकते हैं? तुम स्पष्ट बताओ कि तुम किससे प्रेम करते हो, अन्यथा मैं प्राण दे दूंगी।
एक म्यान में दो तलवार नहीं रह सकती। तो एक म्यान में दो तलवार नहीं रहती, लोकोक्ति का अर्थ क्या हो गया? दो विरोधी वस्तु या फिर प्राणी एक साथ नहीं रहते हैं। वाक्य क्या लिख सकते हैं? तुम स्पष्ट बताओ कि तुम किससे प्रेम करते हो, अन्यथा मैं प्राण दे दूंगी। एक म्यान में दो तलवार नहीं रह सकती। इस प्रकार से हम इसका अर्थ और वाक्य के अंदर प्रयोग कर सकते हैं। तो बने रहिए शिव ओम क्लासेस के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के साथ। मिलते हैं अगले टॉपिक के साथ, अब तक थैंक यू.